केंद्रिय अग्रीह मंत्री अमित्शा का जम्मू कश्मीर का दोरा है आज जी हाँ अमित्शा कट्वा और उदमपूर जीलों में करेंगे चार रैलियां ये बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं कट हुआ उदंपूर चेनानी में रैलियों को संबोधित करेंगे अमित्षा जम्मु कश्मीर में तीसरे चरण के लिए चुना पर चार भारते जंता पार्टी का देज हुआ है अमित्षा जम्मु कश्मीर के दौरे पर हैं एक अक्तुबर को तीसरे फेज के 40 सीटों पर मतद होना है केंद्रिया ग्रीह मंत्री अमित्षा का जम्मु कश्मीर का दौरा है आपको बता दे कि अमित्षा कट हुआ और उदंपूर जीलों में चार रैलियों को संबोधित करेंगे बानी कट हुआ उदंपूर चेनानी में चुनावी रैलियों को संबोधित करेंगे कश्मीर का दोरा है बारते जंता पार्टी का जमू कश्मीर में चुनापर चार तेज हुआ है आपको बता दे कि चार रैलियों को आज अमित्षा संबोधित करेंगे कहीं न कहीं कारे करताओं में और उमीदवारों में जीत का मूल मंतर देंगे ये बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं एक अक्टूबर को तीसरे फेज में 40 सीटों पर मतदान होना है खेंद्रे ग्रिया मंत्री अमित्षा का आज जमू कश्मीर का दोरा है अमित्षा कट्वा और उदमपूर जीलों में चार रैलियों को सम्मोधित करेंगे इस दोरान जीत का मूल मंतर भी देंगे बानी कट्वा उदमपूर चेनानी में रैलियों को सम्मोधित किया जाएगा जमू कश्मीर के तीसे चरन के चुनाब होने है दो चरनों के चुनाब जो है मतदान खतम होगे हैं अब तीसे चरन के लिए भारते जनता पार्टी ने कमर कसली है चेंद्रे ग्रिया मंत्री अमि बानी में जाएंगे उदमपूर चेनानी में भी जाएंगे वहाँ पर जो है विशेश रैलियों का आयोजन भारते जनता पार्टी के द्वारा किया जाएगा और वहाँ पर जो है चुनाबी रैलियों को और लोगों को सम्मोधित करेंगे कहीं ने कहीं अपनी जो इनकी प् पूरा प्रयास किया जाएगा तीसरे चरन का जो मतदान अब होना है उसे लेकर अमिच्छा आज जम्मू कश्मीर जाएंगे बानी कठ्थुआ उदंपूर चेनानी में रैलियों को संबोधित करेंगे बड़ी जानकारे आपको दे रहें कि भारते जिंता पार्टी का जम्मू कश्मीर का दौरा यह बहुत ही एहम रहने वाला है क्योंकि अब लास्ट फेज रहे गया है जहांपर जो है मतदान होना है कहीं न कहीं लोगों को जागरुक भी किया जाएगा यह बड़ी जानकारे आपको दे रहे थे कि केंद्रे ग्रिया मंतरी अमिद्शाथ जम्मू कश्मीर के दौरे पर है